पुरानी दिल्ली के सीताराम बाजार में एक सो चौदा साल पुराने कोडे मल कुलफी वाला के आउटलेट पर इस आउटलेट तक पहुँचने के लिए या तो चावडी बजार मेट्रो स्टेशन से पांच मिनिट का वॉक करें या फिर जामा मस्जित मेट्रो स्टेशन या जामा मस्जित की पारकिंग से रिक्षा ले ले पुरानी दिल्ली पहुँचते ही जो चीज आपको सबसे ज़्यादा आकरशित करती है वो है यहां का बहतरीन आकिटेक्चर और बहुत पुरानी और खुबसूरत बिल्डिंग्स लीजिए फाइनली हम आप पहुँचे हैं कूडे मल मोहनलाल की कुल्फी की दुकान पर इस दुकान की शुरुआत 1906 में हुई थी आज इसकी पांचवी पीड़ी इस बिजनस को समाल रही है पहले यहां 4-5 वराइटी की ही कुल्फी मिला करती थी पर अब 50 से ज़ादा वराइटी की कुल्फी यहां मिलती है यहां की कुल्फियां नाच्रल इंग्रीडियंट से बनती है बिना किसी प्रेजरवेटिव की पहले दूद को पकाया जाता है खूफ सारे ड्राइफ रूट्स डाल कर फिर उसकी कुल्फी बनाई जाती है फ्रेश फ्रूट्स के पल्प को निकाल कर उसमें कुल्फी भर कर इसे फ्रीज किया जाता है ये है आम, अनार, संत्रा और गुआवा की स्टफ्ट कुल्फी इस कुल्फी को बनाना ही नहीं काट कर सर्फ करना भी एक कला है ये भाई साब जो हमें कुल्फी सर्फ कर रहे हैं ये भी इस शौप में जिनरेशन से काम कर रहे हैं इनसे बात करके मुझे पता लगा कि इनसे पहले इनके पिताजी भी यहीं काम किया करते थे यहाँ 200 रुपीज में एक स्टफ्ट कुल्फी मिल जाती है इस कुल्फी को इनके स्पेशल मसालों के साथ खाया जाता है यहाँ आके मैंने ट्राइ किया यह स्टफ्ट अनार की खुल्फी यहाँ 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 चाहें तो थोड़ा सा ट्राइ करें अब चलते हैं अगली वराइटी की तरफ यह जुलेपा है यहाँ यह 14 वराइटी में मिलती है जुलेपा आप यहाँ 70 रुपे के रेंज में ट्राइ कर सकते हैं यहाँ पैकिंग की भी सुविधा है ऐसा बॉक्स आपको 50 रुपे एक्स्ट्रा चार्ज पर मिल जाएगा जिससे आप कम से कम 10 कुल्फी ले जा सकते हैं पांच से छे घंटे इसमें कुल्फी बिना बिगले रहती है अगर आप यहाँ की कुल्फी का मजा लेना चाहते हैं और सीताराम बाजार तक आना मुम्किन ना हो तो आप इसके बिंगॉली मार्केट या होसखास के आउटलेट भी जा सकते हैं टेस्ट बिल्कुल सेम मिलेगा ऐसा ही कोई पुराना या मशूर आउटलेट आपकी नजर में हो और आप चाहते हूँ कि हम उस पर भी एक व्लॉग बनाएं तो कमेंट सेक्शन पर जरूर बताएं ऐसे ही और व्लॉग्स देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक और शेयर भी करें थैंक यू सो मच पर वाचिंग